हेलो बच्चों, this is Dharmendra and welcome to DBN family. बच्चों आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं नेक्स्ट टॉपिक, एनिमल किंगडम का नेक्स्ट टॉपिक, यूँ कह लें कि नेक्स्ट क्वेश्चन। अब तक हमने आपको करा दिया था कुछ क्वेश्चंस एमसीक्यू, अ, एनिमल किंगडम के। चलिए आज स्टार्ट करते हैं। आज पहला क्वेश्चन है बच्चों, umbrella shaped and free swimming is body form is found in. इसके पहले हमें दो चीज समझना पड़ेगा। अगर हम सिलेंट्रेटा की बात करें बच्चों, तो सिलेंट्रेटा की जो बॉडी होती है ये दो फॉर्म में मिलती है, समझिएगा पहले। इसमें एक होता है पॉलिप, एक होता है पॉलिप, दूसरा होता है मेडुसा। पॉलिप फॉर्म भी हमें यहाँ मिलती है और मेडुसा फॉर्म में मिलती है। क्या डिफरेंस है? अगर हम बच्चों पॉलिप की बात करें तो ये सेसाइल होते हैं, ये सिलेंड्रिकल होते हैं, सेसाइल होते हैं और सिलेंड्रिकल होते हैं। अगर हम इसके अंदर इनके एग्जाम्पल्स की बात करें बच्चों, तो इसमें दो एग्जाम्पल्स आते हैं। एक आता है हाइड्रा, हाइड्रा इसका एग्जाम्पल है। दूसरा एग्जाम्पल है बच्चों एडेम्शिया। ये दो एग्जाम्पल है। अगर यही हम मेडुसा की बात करें तो मेडुसी जो होते हैं, मेडुसा वाला जो फॉर्म होता है बच्चों, ये सबसे पहले अम्ब्रेला शेप के होते हैं, अम्ब्रेला शेप के होते हैं। दूसरा इन मेडुसा वाले जो होते हैं ये फ्री स्विमिंग होते हैं, यानी कि फ्री स्विमिंग करते हैं। और अगर हम इनके एग्जाम्पल्स की बात करें तो इसमें एक एग्जाम्पल आता है ऑरेलिया, जिसको हम जेली फिश भी कहते हैं, ऑरेलिया को ही जेली फिश कहते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग बच्चों इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A, right. So A is right answer. Well, next question पे चलते हैं बच्चों। अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ध्यान से समझिएगा। इसमें बोला, इसमें इस क्वेश्चन में पूछा गया है बच्चों, Porifera shows which type of fertilization. अगर हम बच्चों पोरीफेरा में फर्टिलाइजेशन की बात करें तो पोरीफेरा जिसमें स्पॉन्जेस आते हैं उसके अगर हम फर्टिलाइजेशन की बात करें तो उनके अंदर ये जो फर्टिलाइजेशन मिलता है दैट इज इंटरनल। इसमें सिर्फ और सिर्फ इंटरनल फर्टिलाइजेशन मिलता है बच्चों। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि इसके अंदर कौन सा फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है, fertilization internal. Next, next question, Porifera shows only. Question पूछा है बच्चों पोरीफेरा शोज ओनली। अगर हम पोरीफेरा की बात करें तो पोरीफेरा में ये जो रिप्रोडक्शन होता है ना बच्चों, ध्यान से समझिएगा, पोरीफेरा में जो ये रिप्रोडक्शन होता है ये दो तरह का होता है। इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी मिलता है और पोरीफेरा में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी मिलता है। तो पहला चीज तो ये हो गया बच्चों कि इसका करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, इसमें दोनों देखने को मिलता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एक्चुअली बच्चों अगर हम इनको देखेंगे तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन अनफेवरेबल कंडीशन में होता है। अनफेवरेबल कंडीशन में इसमें, अ, जेम्यूल्स का फॉर्मेशन होता है।
बडिंग्स वगैरह होती है। हालांकि उसको हमें डिटेल में नहीं जाना है, बस हमें ये पता होना चाहिए कि इसमें दोनों तरह का रिप्रोडक्शन देखने को मिलता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी। अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें बच्चों तो फंक्शन ऑफ नीडोब्लास्ट, नीडोब्लास्ट की बात करें, अगर आप सिलेंट्रेटा पढ़ोगे डिटेल में तो नीडोब्लास्ट जो स्ट्रक्चर होता है उसका फंक्शन होता है पहला एंकरेज। एंकरेज का मतलब होता है अटैचमेंट, अटैचिंग, अटैच, अटैचमेंट। तो ये तो सही चीज है, इसका पहला फंक्शन करेक्ट है। डिफेंस, अगर बच्चों में इनमें डिफेंस की बात करें तो डिफेंस में भी हेल्प करती हैं, अपने आप को बचाने में हेल्प करती हैं, ये भी करेक्ट ऑप्शन है। रिप्रोडक्शन, इसका कोई फंक्शन नहीं होता, नीडोब्लास्ट का रिप्रोडक्शन फंक्शन नहीं होता। और कैप्चरिंग ऑफ प्रे, यानी प्रे को पकड़ने में, यानी कैप्चर करने में भी हेल्प करता है। तो option number A, option number B and option number D, option number A, option number B, option number D. So D option number A, B and D इसमें है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बच्चों ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। क्वेश्चन पूछा है alternation of generation is known as. बच्चों अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन जो होता है इसको हम कहते हैं मेटाजेनेसिस। अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन को हम क्या कहते हैं? मेटाजेनेसिस। मेटामेरिक क्या होता है बेसिकली बच्चों, ये होता है सेगमेंटेशन, मेटामेरिक सेगमेंटेशन देखने को मिलता है। और आपको अच्छे तरीके से पता है मेटामेरिक सेगमेंटेशन जो होता है ये एनेलिडा में देखने को मिलता है और आर्थ्रोपोडा में देखने को मिलता है। एनेलिडा में देखने को मिलता है और आर्थ्रोपोडा में देखने को मिलता है मेटामेरिक सेगमेंटेशन। वेल, आगे बढ़ते हैं बच्चों। Minerandina is also known as, actually अगर मैं आपको बताऊं तो मिनिड्रीना को हम ब्रेन कोरल्स कहते हैं। एक एक करके समझाते हैं। इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा brain coral, option number C हो जाएगा। बट देखिए सी एनिमोन जो होता है एडेम्सिया को कहते हैं, एडेम्सिया को सी एनिमोन कहते हैं। पिनाटुला को हम सी पेन कहते हैं। अगर आपको पता होगा बच्चों तो पिनाटुला को सी पेन कहते हैं और एम, क्या नाम है, मेनड्रीना को हम ब्रेन कोरल कहते हैं। और एडेम्सिया जो होता है वो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, उसको हम सी एनिमोन कहते हैं। तो ये सी एनिमोन एडेम्सिया एक ही चीज है। इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option number C. Next question की बात करते हैं, which of the following cell structure with their phyla of origin. इसमें पूछा है कि कौन सा स्ट्रक्चर किस फाइलम के ओरिजिन से मैच करता है। सबसे पहले हम फ्लेम सेल्स की बात करते हैं। अगर हम बच्चों फ्लेम सेल्स की बात करेंगे, ध्यान से समझिएगा, फ्लेम सेल, अगर हम फ्लेम सेल की बात करेंगे तो ये जो फ्लेम सेल होता है ना बच्चों, ये कहाँ देखने को मिलता है पता है आपको? प्लेटी हेलमेंथिस। प्लेटी हेलमेंथिस जो होते हैं इनमें हमें फ्लेम सेल्स देखने को मिलती हैं। ऑस्मो रेगुलेशन में हेल्प करती हैं ये। ऑस्मो रेगुलेशन ये कहाँ हेल्प करती है बच्चों? ऑस्मो रेगुलेशन में हेल्प करती हैं प्लेटी हेलमिन्थीस। कोनोसाइट्स की बात करते हैं, अगर हम कोनोसाइट्स की बात करें तो कोनोसाइट्स को हम कॉलर सेल्स भी कहते हैं। तो फ्लेम सेल्स का करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा प्लेटी हेलमिन्थीस, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे आ जाएगा। अगर हम कोनोसाइट्स की बात करें, कोनोसाइट्स यानी कॉलर सेल्स, और कोनोसाइट्स का मतलब होता है बच्चों कॉलर सेल्स, और कॉलर सेल्स हमें पोरीफेरा में देखने को मिलेंगे, तो ऑप्शन नंबर ये दो हो जाएगा, ये ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। नीडोसाइट्स, अगर हम नीडोसाइट्स की बात करें तो नीडोसाइट्स जो होते हैं, नाम से ही आपको समझ में आ रहा है, नीडोसाइट्स, नीडोब्लास्ट, ये आपको निडेरिया में देखने को मिलेंगे। निडेरिया का मतलब निडेरिया सिलेंट्रेटा का ही दूसरा नाम है, अगर आपको पता होगा तो सिलेंट्रेटा, ये रहा तीसरा ऑप्शन हो जाएगा। और कॉम्प्लेट्स, कॉम्प्लेट जो होती है बच्चों आठ होती है, ये हमें टीनोफोरा में देखने को मिलती है कॉम्प्लेट्स, तो इसका फोर हो जाएगा। तो अगर हम बात करें बच्चों तो पहले का, फर्स्ट का बी, पहले का बी ये रहा इसमें, ये ऑप्शन भी नहीं होगा बच्चों, ये ऑप्शन भी नहीं होगा, ये दो में से कोई एक हो सकता है। दूसरे का, दूसरे का चार, तो दूसरे का ये तीन है, ये चार, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा इसका राइट आंसर होगा। तो आपको ध्यान रखना है इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Water canal is lined by, अगर हम बात करें वाटर कैनाल की तो वाटर कैनाल किससे लाइंड होती है? इसी वाटर कैनाल को अगर आपको याद होगा कोनोसाइट सेल्स, कॉलर सेल्स, ये जो वाटर कैनाल दिया है बच्चों, ये कोनोसाइट सेल्स की बात करते हैं, कोनोसाइट सेल्स जो होती हैं जिसको हम कॉलर सेल्स भी कहते हैं, इन्हीं से लाइन लाइन होती है। और ये हमें कहाँ देखने को मिलता है, ये हमें देखने को मिलता है बच्चों पोरीफेरा में। तो स्पॉन्जिन फाइबर्स तो इसका ऑप्शन होगा नहीं, कोनोसाइट्स और कॉलर सेल दोनों है, इसका मतलब ऑप्शन बी और सी दोनों, यानी इसका option number D right answer होगा, right. The correct option is option number D. Next question पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है which of the following is true about sponges. अगर हम बच्चों स्पॉन्जेस की बात करें तो स्पॉन्जेस जो होते हैं, यानी कि हम पोरीफेरा की बात करें तो sponges yes of course they are hermaphrodite. मैंने आपको बताया था ये हर्माफ्रोडाइट होते हैं बच्चों, ये बाइसेक्सुअल होते हैं, इसके अंदर दोनों तरह का रिप्रोडक्शन देने को देखने को मिलता है, इसके अंदर एसेक्सुअल भी देखने को मिलता है और सेक्सुअल भी देखने को मिलता है, दोनों देखने को मिलता है। फर्टिलाइजेशन का भी क्वेश्चन था बच्चों, अगर आपको याद होगा इसमें हमने बताया था इसके अंदर फर्टिलाइजेशन इंटरनल देखना होता है। अगर हम इनके डेवलपमेंट की बात करें, इसमें पूछा है following is true about sponges except, किस कौन से छोड़ के बाकी सब सही है। डेवलपमेंट जो होता है बच्चों, ये डेवलपमेंट इसमें इनडायरेक्ट होता है, इसमें डेवलपमेंट डायरेक्ट नहीं होता, इसमें लार्वा बनता है, पैरेन्काइमुला लार्वा वगैरह बनता है, और प्रिमिटिव मल्टीसेलुलर एनिमल्स होते हैं। ऑफकोर्स प्रिमिटिव मल्टीसेलुलर animals होते हैं क्योंकि ये पहले फाइलम है पोरीफेरा। तो आप इसमें देखो तो सिर्फ और सिर्फ सी वाले को छोड़ के, यानी करेक्ट ऑप्शन इसका हो जाएगा सी, क्योंकि इसमें गलत पूछा हुआ है, right. Next question number, next question पे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है which of the following have porous body and have cellular level of organisation. अगर आप इस बच्चों, एक मेरी वीडियो आई है, आ, हमने एनिमल किंगडम स्टार्ट कर दिया है और एनिमल किंगडम में आज हमने पहला ही वीडियो बनाया था और उस पहले वीडियो में हमने बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन बताया है। और बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में जब आप देखोगे तो पहला बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन है लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। ये पहला बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन यही है बच्चों, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। और इस लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में देखोगे तो सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में हमने एग्जाम्पल लिखाया हुआ है Porifera. Cellular level of organisation में एग्जाम्पल्स लिखाया है पोरीफेरा। तो सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज cellular level of organisation Porifera में लेगा। अब इसमें से हमें करना क्या है, पोरीफेरा के एग्जाम्पल्स को देखना है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, इसमें पोरस बॉडी कह दिया है और हमें बहुत अच्छे से पता है बच्चों कि जो पोरस बॉडी होती है वो पोरीफेरा में ही होते हैं, क्योंकि हमें पता है पोरीफेरा में बहुत सारे छोटे-छोटे पोर्स होते हैं और उन बहुत सारे छोटे-छोटे पोर्स को हम ऑस्टिया कहते हैं, जिसके थ्रू वाटर एंटर करता है। तो पोरस बॉडी स्पॉन्जेस की होती है, यानी पोरीफेरा की होती है। अब हमें इन एग्जाम्पल से फाइंड आउट करना है। अगर हम ऑरेलिया और ओबेलिया की बात करें तो ये ऑरेलिया और ओबेलिया पोरीफेरा में नहीं आते हैं। हमने आपको याद होगा हमने ट्रिक के थ्रू बताया था, एक ट्रिक भी हमने, हमारा एक ट्रिक का भी वीडियो आया है, वो भी आप देख सकते हो। उसमें हमने बताया था कि जो पोरीफेरा होते हैं जिसमें तीन एग्जाम्पल एनसीईआरटी के दिए हैं कैसे लर्न करने हैं। अगर हम बात करें एडेम्सिया और यूप्लेक्टेला की, देखो यूप्लेक्टेला को हम वीनस फ्लावर बास्केट भी कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं बच्चों, Venus flower basket, Venus flower basket कहते हैं यूप्लेक्टेला को। और ये तो ठीक है, ये पोरीफेरा का मेंबर है, बट एडेम्सिया पोरीफेरा का मेंबर नहीं है। ल्यूकोसोलेनिया और स्पॉन्जिला ये दोनों पोरीफेरा के मेंबर है। साइकॉन भी पोरीफेरा का मेंबर है, लेकिन हाइड्रा पोरीफेरा का मेंबर नहीं है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो है बच्चों वो ऑप्शन नंबर सी होगा, जो हमारे लिए बहुत परफेक्टली यानी सब में सही है, वो ऑप्शन नंबर सी है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है ये, वाटर ट्रांसपोर्ट और वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम और canal system is a characteristic feature of which animal. Actually students अगर हम बात करें वाटर कैनाल सिस्टम की, तो ये जो ये जो कैरेक्टरिस्टिक है ये है पोरीफेरा का, ये पोरीफेरा का कैरेक्टरिस्टिक है। और हमें अब इसमें से पोरीफेरा के एग्जाम्पल्स ढूंढने हैं। जहां भी पोरीफेरा का एग्जाम्पल्स मिल जाएगा उसका करेक्ट ऑप्शन है। स्पॉन्जिला, आपको याद होगा हमने एक ट्रिक बताई थी बच्चों, साई को स्पॉन्ज से नहलाते हैं, यानी कि साइकॉन स्पॉन्जिला बाथ को हम फ्रेश वाटर स्पॉन्ज कहते हैं। तो ये ध्यान रखना, ये जो स्पॉन्जिला वाला ऑप्शन है ये करेक्ट ऑप्शन है बच्चों, ये करेक्ट ऑप्शन है। ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। So the right answer is A, जो कि हमारे आएगा स्पॉन्जिला में। और वाटर कैनाल सिस्टम इसी में देखने को मिलता है।
आज के सेकंड लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों, इसके बाद एक क्वेश्चन और लेंगे और आज का वीडियो हम यहीं पे कंप्लीट करेंगे। The central cavity of sponges is known as spongocoel. बच्चों जो स्पॉन्जेस की जो सेंट्रल कैविटी होती है उसको हम स्पॉन्जोसील कहते हैं। एक्चुअली होता क्या है, इसमें होते हैं ऑस्टिया, बहुत सारे ऑस्टिया जो पोर्स होता है वो खुलता है एक कैविटी में जिसको हम कहते हैं स्पॉन्जोसील, और फिर ये स्पॉन्जोसील से होते हुए एक बड़ा सा ओपनिंग होती है, इसको हम लोग ऑस्कुलम कहते हैं। इसमें से वाटर बाहर निकलता है। तो ऑस्टिया ऑस्कुलम गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी नहीं होगा, तो उसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आज का क्वेश्चन बच्चों यहीं तक रहेगा। आ, आज हमने जितने क्वेश्चंस कंप्लीट किए हैं, दस ग्यारह बारह जितने भी एमसीक्यू हुए रहेंगे यहीं तक। अब इसी को हम और आगे कंटिन्यू करेंगे एमसीक्यू बच्चों। I hope आपको समझ में आ रहा होगा एमसीक्यू। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।